नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार में कोरोना की एक बड़ी सुनामी आज आई है। जी हां, 8 अगस्त को बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जो आंकड़े जारी किए हैं वो बता रहा है कि बिहार में कोरोना अब अपने पूरी रफ्तार पर है, क्योंकि जो नए आंकड़े सामने आए हैं उनकी संख्या लगभग 4000 है एक दिन में। बिहार में कोरोना के जो नए आंकड़े बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जो अपडेट जारी किया, उस अपडेट में बताया गया है कि पिछले 24 घंटे में तीन हजार नौ सौ बानवे नए कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले हैं। इसके साथ ही बिहार में अब कुल कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या पचहत्तर हजार सात सौ छियासी पर पहुंच गई है। बिहार में कोरोना जांच की जो संख्या है उसमें भारी बढ़ोतरी भी देखने को मिली है। सत्तर हजार से ज्यादा जांच बिहार में अब होने लगे हैं, लेकिन साथ ही कोरोना के मामलों में भी भारी बढ़ोतरी अब आ रही है। रिकॉर्ड तोड़ मामले लगातार आते जा रहे हैं। अररिया, जहां पर सौ से ज्यादा मामले अब तक नहीं देखे गए थे, वहां भी पिछले 24 घंटे में 100 से ज्यादा मामले सामने आए हैं। कटिहार, जिसको मैं लेकर आपको लगातार आगाह कर रहा हूं कि कटिहार में कोरोना का नया चैन बनता जा रहा है, कटिहार जिला कोरोना का नया हब बनते जा रहा है। वहां कल और परसों लगातार दो दिन से 200 से ज्यादा मामले आए थे, आज भी वहां एक सौ तिरानवे नए संक्रमित मरीज सामने आए। पहले एक नजर डाल लीजिए कि किस जिले से कितने नए संक्रमित मरीज सामने आए हैं उस पर। अररिया एक सौ छह, अरवल चौवालीस, औरंगाबाद चौरासी, बांका उनसठ, बेगूसराय दो सौ दस, भागलपुर इक्यानवे, भोजपुर एक सौ उन्नीस, बक्सर एक सौ इकतीस, दरभंगा इकतालीस, ईस्ट चंपारण एक सौ उनचालीस, गया पंचानवे, गोपालगंज एक सौ दो, जमुई सत्रह, जहानाबाद छियालीस, कैमूर अंठावन, कटिहार एक सौ तिरानवे, खगड़िया चौवालीस, किशनगंज सत्तर, लखीसराय बावन, मधेपुरा बहत्तर, मधुबनी एक सौ सत्रह, मुंगेर चौसठ, मुजफ्फरपुर एक सौ अठारह, नालंदा एक सौ बीस, नवादा सत्ताईस, पटना पाँच सौ चौंतीस, पूर्णिया निन्यानवे, रोहतास एक सौ इकतीस, सहरसा छियासी, समस्तीपुर एक सौ सैंतालीस, सारण एक सौ ग्यारह, शेखपुरा नवासी, शिवहर तेरह, सीतामढ़ी छियानवे, सिवान एक सौ सात, सुपौल नवासी, वैशाली एक सौ साठ, वेस्ट चंपारण एक सौ दो। इस तरह पिछले 24 घंटे में तीन हजार नौ सौ बानवे नए कोरोना पॉजिटिव मरीज पूरे बिहार से मिले हैं। छह अगस्त, छह अगस्त को जो कोरोना अपडेट हमने आपको दी थी उसमें हमने आपको बताया था कि बिहार के अड़तीस जिलों में दस ऐसे जिले हैं जहां सौ से ज्यादा मरीज मिले हैं। कल यानी सात अगस्त को जो अपडेट दी थी उसमें हमने आपको बताया था कि तेरह ऐसे जिले हैं बिहार के जहां सौ से ज्यादा मरीज मिले हैं। और आज 8 अगस्त की जो रिपोर्ट है वो उसमें बिहार के जिलों की संख्या फिर से बढ़ गई है, यानी अब आज 14 ऐसे जिले हैं जहां 100 से ज्यादा मरीज मिले हैं। उसमें राजधानी पटना में सबसे ज्यादा 500 से ज्यादा मामले मिले हैं, वहीं बेगूसराय में 200 से ज्यादा, कटिहार में एक सौ तिरानवे मामले सामने आए हैं। इसके अलावा चार ऐसे जिले हैं जहां 90 से ज्यादा संक्रमित मरीज मिले हैं, यानी रफ्तार में लगातार बढ़ोतरी बिहार में कोरोना की जारी है। जांच की रफ्तार जैसे बढ़ी है, बिहार में कोरोना के नए मरीजों के मिलने की संख्या में भी भारी बढ़ोतरी दर्ज की गई है। जांच निश्चित तौर पे सत्तर हजार से ज्यादा हो रहे हैं, हालांकि जो हो रहे हैं वो रैपिड एंटीजन किट के जांच है। आरटीपीसीआर जांच की संख्या और रैपिड एंटीजन किट की जांच की संख्या बताती नहीं है बिहार सरकार और बिहार स्वास्थ्य विभाग की कितने रैपिड एंटीजन टेस्ट होते हैं और कितने आरटीपीसीआर टेस्ट होते हैं, इसलिए ये जानकारी हम अब तक नहीं पहुंचा पाते हैं। लेकिन जब से रैपिड एंटीजन टेस्ट बिहार में आया है तभी से जांच में जो जांच की जो संख्या है उसमें बढ़-, बढ़ोतरी लगातार देखी जा रही है। तो कहा जा सकता है कि रैपिड एंटीजन टेस्ट जो है उसके वजह से लगातार बिहार में जांच की जो संख्या है वो बढ़ी है। हर एक अनुमंडल, हर एक पंचायत में भी अब जांच की व्यवस्था कर दी गई है। यह एक अच्छी खबर है कि जांच लगातार हो रहे हैं, लेकिन यह बुरी खबर है कि जांच के साथ मरीजों के मिलने की संख्या में भी लगातार बढ़ोतरी जारी है। आज रिकॉर्ड तोड़ मरीज बिहार को मिले हैं, लगभग चार हजार। पहली बार ऐसा हुआ है कि लगभग चार हजार के आसपास बिहार में एक दिन में कोरोना के संक्रमित मरीज मिले हों। तो सचेत हो जाइए, सुरक्षित रहिए, घर में रहिए, जरूरी हो तभी घर से निकले और निकलते वक्त सुरक्षा के जो भी मानक हैं उसे जरूर अपने साथ रखें, मास्क का उपयोग करें, सैनिटाइजर भी साथ रखें, कभी भी जरूरत पड़ सकती है, सोशल डिस्टेंसिंग को बनाए रखें, अपनी सुरक्षा करें, बिहार को सुरक्षित रखने में सहयोग और अपना योगदान जरूर दें। फिलहाल के लिए इतना ही। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।